हेलो माई यूट्यूब फैमली कैसे हैं आप लोग फ्रेंड्स मैं आज आपके लिए इनर केप लेका आई हूँ यह इस पेशली इनर केप बीगनर्स के लिए बनाया गया है जिन से कम सिलाई आती है यह हमारे केप की देखे बैक साइड है मैं हमने लास्टिक लगाया है देख आप एंच 75 गाफर हमेंच 5 immense 13 के मारक करेंगे यह 8 अशे 6ींश पर 2 अनर के लिए जिस तरह फ्रेंगे का मारक लगाते हैं निशान रग शुका है अब हम कटिंग करेंगे फ्रेंट साइट कटिंग हो चुकी है अब हम बैक साइट कटिंग करेंगे बैक साइट कटिंग करने के लिए डबल लेयर में 18 इंच की लेंथ में फेबरिक लिया है 3 इंचिस का मार्क लगाएंगे दोनों ही साइट हम राउंड शेप देंगे आर्म होल की तरह और फ्रेंट्स कटिंग कर लेंगे फ्रेंट साइट और बैक साइट कटिंग हो चुकी है अब हम इनर कैप को सिलेंगे देखे फ्रेंट्स मार्क लगाएंगे डबल लेयर की किनारी है यह यह बैक साइट है बेक साइट में भी मार्क लगा लेंगे ये फरंड साइट है और ये बेक साइट है सीधे उल्टे कपड़े को चेक करेंगे मार्क के उपर मार्क रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे वन साइट सिलाई लग गई है इसी तरह दूसरी साइट हम सिलाई लगाएंगे देखे फ्रेंड, फ्रेंड साइड और बैक साइड दोनों सिल गई हैं अब हम एक्स्टा फेब्रिक की कटिंग करेंगे और यहाँ पर प्लास्टिक लगाएंगे फ्रेंड हमने तू इंच का प्लास्टिक लिया है बारिक लास्टिक है यह प्लास्टिक को सिलाई पर रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे लास्टिक की दूसरी साइट को हम दूसरी सिलाई पर रखेंगे इस तरह से और सिलाई लगा लेंगे लास्टिक बैक साइट के साथ जूट चुका है प्रेंट्स अब हम इस टेप को सिंगल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाना शुरू करेंगे देखे इस तरह हम कोना बनाएंगे सिंगल फोल्ड क्या है हमने इसी तरह फ्रेंट्स किनारी को सिंगल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा लेंगे स्टेप को फोल्ड करेंगे सिंगल फोल्ड और कोना बनाएंगे देखे फ्रेंट्स ये राउंड शेप में कटिंगे धिरे धिरे इसको सिंगल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा लेंगे देखे फ्रेंट्स ये लास्टिक है फैबरिक को सिंगल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा लेंगे सभी किनारियों को हमने सिंगल फोल्ड क्या है हमारा इनर केप सिल चुका है आई होब आपको हमारा इनर केप पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू